अब आइए हम बात करते हैं कि ये साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला पैराटाइफी और Shigella ये कैसे होते हैं। तो देखिए साल्मोनेला टाइफी, तो जो इंटेरिक फीवर कॉज कराते हैं ना वो, तो यहाँ पे हम पहले ही बताएं कि साल्मोनेला टाइफी भी होगा और पैराटाइफी ए एंड बी ये भी यहाँ पे इंक्लूड होगा, ठीक है। और इसके अलावा जितने भी है ना, ये देखिए मोर देन थ्री थाउजेंड सीरोटाइप्स हैं, ये सारे हमारे आ जाते हैं साल्मोनेला स्पीसीज में, except Salmonella typhi, paratyphi A and B में। तो ये सारे इसके फीचर होंगे, ठीक है। और ये Shigella, देखिए Shigella का जीनस, जीनस ही अलग है, तो ये Shigella के बारे में हम ये बात की है। तो देखिए Shigella क्या होता है, ये नॉन मोटाइल होता है, नॉन इनकैप्सुलेटेड होता है और नॉन स्पोर फॉर्मिंग होता है। और हम यहाँ पे बात किए साल्मोनेला की भी, तो देखिए साल्मोनेला भी जो होता है ये नॉन इनकैप्सुलेटेड होता है, ठीक है। बस साल्मोनेला टाइफी और पैराटाइफी सी ये इनकैप्सुलेटेड होता है। तो ये फीचर देखिए ये भी सिमिलर है कि इसमें भी कैप्सूल नहीं होगा, इसमें भी कैप्सूल नहीं होगा, इसमें सिर्फ टाइफी में और पैराटाइफी सी में प्रेजेंट होता है और यहाँ पे नहीं होता है। ये हुआ। अब उसके बाद सबसे पहले हम बात करते हैं रिजर्वायर्स की। तो देखिए साल्मोनेला टाइफी के रिजर्वायर्स जो हैं ओनली ह्यूमंस, तो सिर्फ ह्यूमन साल्मोनेला टाइफी के रिजर्वायर्स हैं। जबकि साल्मोनेला स्पीसीज की बात करें, हम साल्मोनेला स्पीसीज ही बोलेंगे, ठीक है, हमेशा एक्सेप्ट एक्सेप्ट नहीं लगाना अच्छा लग रहा है, साल्मोनेला स्पीसीज बोलेंगे आप समझ जाएगा कि ये हम जो है इसकी बात कर रहे हैं। तो साल्मोनेला स्पीसीज हम देखेंगे तो ह्यूमन और एनिमल्स दोनों इसके रिजर्वायर होते हैं। और Shigella की बात करें तो ये भी देखिए ह्यूमंस में ओनली देखने को मिलता है इसका रिजर्वायर। तो ये पहला पॉइंट हुआ। और सेपरेट की बात करें तो देखिए हिमेटोजिनस रूट से ये दोनों सेपरेट होते हैं, ठीक है। तो हमारा साल्मोनेला जो होगा ये हिमेटोजिनस रूट से सेपरेट होगा और Shigella जो होता है सेल टू सेल ये सेपरेट होता है, नो हिमेटोजिनस सेपरेट, तो हिमेटोजिनस सेपरेट नहीं अपनाता है। ये पॉइंट हुई। और उसके बाद फिर हाइड्रोजन सल्फाइड के प्रोडक्शन और फ्लैजिला की बात करें तो देखिए दोनों, ये दोनों जो होते हैं ये बल्कि सेपरेट की भी बात कर लें, ठीक है। तो ये तीनों जो होंगे ये तीनों हमको सिर्फ देखने को मिलते हैं साल्मोनेला में, Shigella में नहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो हेमेटोजेनस सेपरेट और ये हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रोडक्शन और फ्लैजिला, ये तीनों हमको देखने को मिलते हैं सिर्फ साल्मोनेला में, दोनों टाइप के साल्मोनेला में, और Shigella में हमको ये नहीं देखने को मिलते, ठीक है। Shigella में हमको बल्कि यहाँ पे जो सेल टू सेल सेपरेट देखने को मिलेगा। और उसके बाद फिर विरुलेंस फैक्टर की बात करें तो एंडोटॉक्सिन हमको तीनों में देखने को मिलता है। और यहाँ पे देखिए वीआई कैप्सूल, ठीक है, कैप्सूल पे इसके वीआई विरुलेंस फैक्टर होता है, ये जो होता है इसका विरुलेंस फैक्टर होगा। और एंडोटॉक्सिन यहाँ पे भी प्रेजेंट होगा और एंडोटॉक्सिन यहाँ पे प्रेजेंट होगा। और ये देखिए शीगा टॉक्सिन होता है। देखिए शीगा टॉक्सिन के बारे में हम आगे बात की है डिटेल में, यहाँ पे देखिए हम बात किए थे इंटेरोकोलाई में बात की है, ठीक है। इंटेरोकोलाई में हम यहाँ पे शीगा टॉक्सिन की बात की है। देखिए ये हीमोलिटिक यूरेमिक सिंड्रोम कॉज करता है और ये Shiga toxin haemolytic uraemic syndrome cause करता है इंटेरो हीमोरेजिक इकोलाई में, यानी ई एच ई सी में, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये शीगा टॉक्सिन नहीं बल्कि शीगा लाइक टॉक्सिन यहाँ पे होता है बल्कि, और यहाँ पे असल शीगा टॉक्सिन होता है, तो यहाँ पे भी हमको हीमोलिटिक यूरेमिक सिंड्रोम देखने को मिलेगा। ये चीज़ हुई। और साल्मोनेला टाइफी में यहाँ पे देखिए वीआई कैप्सूल होते हैं, ठीक है, वीआई यहाँ पे विरुलेंस फैक्टर होता है, तो टाइफी टाइवी इस तरह हम याद रखेंगे ताकि इसका विरुलेंस फैक्टर जो होता है हमको याद रहे। टाइफी को हम टाइवी बोल देंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग वा को फा बोलते हैं, तो इससे हम याद रखेंगे कि हाँ साल्मोनेला टाइवी। और उसके बाद फिर यहाँ पे इन्फेक्शियस डोज की बात करें तो देखिए ये जो है ब्लड के जरिए नहीं सेपरेट होता है, ठीक है, ये ब्लड के जरिए नहीं सेपरेट होता है, ये सेल टू सेल सेपरेट होता है, इस वजह से बहुत लो डोज इसकी रिक्वायर होती है। और जबकि यहाँ पे देखिए इसके लिए हाई डोज रिक्वायर होती है और इसकी भी हाई डोज रिक्वायर होती है, लेकिन इसकी सबसे कम होती है, इसकी सबसे ज़्यादा। और Salmonella टाइफी के हाई डोज की हम बात करें तो देखिए ये ten to power three to ten to power six जब रहेगा तभी ये फीवर कॉज करेगा, ठीक है, अपना इन्फेक्शन दिखा पाएगा। तो वही है कि हाई या लार्ज इनोकुलम रिक्वायर्ड, और ये एसिड लेबाइल होता है, ठीक है, ये इन्फेक्शन जो होता है ये एसिड लेबाइल होता है और इनएक्टिवेटेड बाय गैस्ट्रिक एसिड, ठीक है। तो ये देखिए जब एसिड लेबाइल होगा तो गैस्ट्रिक एसिड में ये इनएक्टिवेट हो जाता है, इसी वजह से तो हाई डोज की ज़रूरत पड़ती है। और इसके यहाँ पे देखिए वैक्सीन की भी हम बात कर लिए कि यहाँ पे वैक्सीन जब हम इसकी देते हैं ना तो वैक्सीन में हम इसके चार डोसेज देते हैं और first third fifth and seventh day ये हम डोज देते हैं, ये चीज़ हुई। अच्छा यहाँ पे देखिए भाई कैप्सूल ये हीट स्टेबल नहीं बल्कि ये जो होता है ये हीट लेबाइल होता है, ठीक है। एंडोटॉक्सिन ये वी आई कैप्सूल जो होता है ये हीट लेबाइल होता है, यहाँ पे एक पॉइंट हम बता दिए। और उसके बाद फिर देखें ये Shigella में तो लो बहुत कम रहेगा तब भी ये इन्फेक्शन कॉज कर देगा, वेरी स्मॉल इनोकुलम रिक्वायर्ड, और ये एसिड स्टेबल होता है, जबकि देखिए ये एसिड लेबाइल था, ये एसिड स्टेबल है, इसी वजह से गैस्ट्रिक एसिड में जो है ये रेजिस्टेंट रहता है, जबकि ये एसिड लेबाइल इस वजह से इसके लिए हाई डोज की जरूरत पड़ती है इन्फेक्शन कॉज करने के लिए। और उसके बाद फिर क्या है, effect of antibiotics on faecal excretion. तो फीकल एक्सक्रीशन पे एंटीबायोटिक का क्या असर पड़ेगा, तो देखिए प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन, तो इसका जो है इसमें प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन तक हमको effect of antibiotic on faecal excretion देखने को मिलेगा इसमें भी, जबकि यहाँ पे देखिए हमको शॉर्टनेस ड्यूरेशन, शॉर्ट ड्यूरेशन देखने को मिलेगा। तो Shigella से हम याद रखेंगे कि शॉर्ट ड्यूरेशन का हमको effect of antibiotic on faecal excretion देखने को मिलेगा। और उसके अलावा फिर इम्यून रिस्पॉन्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे प्राइमरी मोनोसाइट्स रोल प्ले करते हैं, और जबकि इसमें देखिए पॉलीमॉर्फोन्यूट्रोफिल्स इन डिसएमिनेटेड डिसीज, तो डिसएमिनेटेड डिसीज में हमको पॉलीमॉर्फोन्यूट्रोफिल्स के जरिए इम्यून रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, और इसमें देखिए प्राइमरीली ही पॉलीमॉर्फोन्यूट्रोफिल के जरिए हमको रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, तो प्राइमरीली पॉलीमॉर्फोन्यूट्रोफिल्स इन्फिल्ट्रेशन हमको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए मोनोसाइट्स का रोल होता है और यहाँ पे हम बात किए पॉलीमॉर्फोन्यूट्रोफिल्स का रोल होगा। और उसके बाद फिर जीआई मैनिफेस्टेशन की बात किए तो यहाँ पे देखिए कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलेगा फॉलोड बाय डायरिया, ठीक है, पहले कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलेगा फिर डायरिया देखने को मिलेगा, जबकि इसमें देखिए हमको सिर्फ डायरिया ही देखने को मिलेगा, ठीक है, पॉसिबली पॉसिबली ब्लडी डायरिया देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए Shigella जो होता है ये कॉज करता है क्रैम्पी एब्डोमिनल पेन, तो क्रैम्पी एब्डोमिनल पेन कॉज करेगा और टेनिस्मस कॉज करेगा, ब्लडी म्यूकॉइड स्टूल्स कॉज करेगा। और ये ब्लडी म्यूकॉइड स्टूल क्या होता है, ये बेसिलरी डाइसेंट्री होती है, ठीक है, तो बेसिलरी डाइसेंट्री होती है और ये एक्यूट होता है, ठीक है। यहाँ पे एक पॉइंट हम बता दें कि यहाँ पे हमको जो डाइसेंट्री देखने को मिलेगी ना ब्लडी म्यूकॉइड स्टूल की वजह से, ये जो होती है ये एक्यूट होती है, जबकि इसके उल्टा हम बात करें सेम फीचर हमको देखने को मिलता है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में भी हमको डाइसेंट्री देखने को मिलता है, लेकिन ये क्रोनिक होता है, ठीक है, और बाकी सारी चीज़ें सेम होती है। इस वजह से डीडी हमको यहाँ पे एंट अमीबा हिस्टोलिटिका करना जरूरी है क्योंकि ये एक्यूट होता है। ये हुआ। अच्छा टिनेस्मस क्या होता है, तो टिनेस्मस हम बताएं कि ये जब डेफिकेशन होता है ना तो पेशेंट को ऐसा लगेगा कि डिफिकेशन प्रॉपर नहीं हुआ, इसी को हम बोलते हैं टेनिस्मस। तो ये टेनिस्मस में फील होगा Shigella की कंडीशन में, तो ये हुआ। और उसके बाद फिर ये जीआई मैनिफेस्टेशन की बात करते हैं वैक्सीन की। तो वैक्सीन में देखिए oral vaccine contains live attenuated Salmonella typhi. तो Salmonella टाइफी यहाँ पे देखिए ओरल वैक्सीन देंगे और ये लाइव एटेन्यूएटेड Salmonella टाइफी इसमें होता है। और IM vaccine contains Vi capsular polysaccharide, ठीक है। तो ये ओरल की बात की गई, इसमें Salmonella टाइफी के लाइव एटेन्यूएटेड होते हैं। और आईएम की जब बात करेंगे तो आईएम में हमको वीआई कैप्सूलर पॉलीसेक्राइड देखने को मिलेंगे। तो ये जो वीआई कैप्सूल होता है ना, ये पॉलीसेक्राइड का बना ही होता है, तो वही है कि वीआई कैप्सूल हमको देखने को मिलेंगे पॉलीसेक्राइडल। और देखिए अगर इंटेरिक फीवर नहीं कॉज कर रहा है तो इसके लिए हम कोई वैक्सीन ही नहीं देते हैं और इसमें भी कोई वैक्सीन नहीं देते हैं। कुल मिला के सिर्फ हम इंटेरिक फीवर जब देखने को मिलता है यानी टाइफाइड फीवर, तभी हम वैक्सीन देते हैं उससे बचने के लिए। और वैक्सीन की हम बात किए ना कि वैक्सीन हम मोस्टली चार डोज देते हैं और चार डोज में first, third, fifth and seventh day देते हैं। और उसके बाद फिर यूनिक प्रॉपर्टीज़ की बात की गई तो ये हमारा इस टॉपिक का लास्ट सब टॉपिक है। तो देखिए हमारा टाइफाइड फीवर क्या होता है, तो देखिए कॉजेज टाइफाइड फीवर, मीन्स हमको टाइफाइड फीवर देखने को मिलेगा और salmon colour truncal macular rash, ठीक है। तो salmon colour truncal macular rash देखने को मिलेगा, इसी को हम बोलते हैं रोज स्पॉट, ठीक है। तो देखिए रोज स्पॉट दिखाएं आपको, ये देखिए ये रोज स्पॉट है, ठीक है। देखिए ये रोज स्पॉट, ये देखिए ये रोज स्पॉट है, ठीक। तो ये हमको रोज स्पॉट देखने को मिलेगा। तो यही यहाँ पे इसी को बता दिया गया salmon colour truncal macular rash. अब नए वाले एडिशन में salmon colour truncal macular rash लिखा गया, ये सॉल्मोन कलर का है, जबकि पुराने वाले एडिशन में इसको सीधा लिखा गया था रोज स्पॉट्स, ठीक है। तो ये हमारे रोज स्पॉट्स हो गए और एब्डोमिनल पेन देखने को मिलेगा और फीवर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इंटेस्टाइन में प्रॉब्लम हो रही है इस वजह से एब्डोमिनल पेन होगा। और फीवर क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि इन्फेक्शन होगा, इन्फेक्शन की वजह से हमको फीवर देखने को मिलेगा। और देखिए पल्स टेम्परेचर डिसोसिएशन, तो हमको पल्स टेम्परेचर डिसएसोसिएशन देखने को मिलेगा। अच्छा फीवर की हम बात किए तो फीवर हमको जो ना स्टेप लेडर पायरेक्सिया देखने को मिलेगा। स्टेप लेडर पायरेक्सिया क्या होगा, देखिए हम स्टेप लेडर बना दिए कि एक फीवर जैसे फीवर आया ना तो कुछ देर के लिए फिर यहाँ पे इतने पे ही रुका रहेगा, फिर थोड़ी देर बाद फीवर और बढ़ जाएगा, कम नहीं होगा बल्कि थोड़ा देर यहाँ रुका रहेगा, फिर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, फिर थोड़ा देर यहाँ रुका रहेगा, फिर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, कम नहीं होगा। इसी को हम बोलते हैं स्टेप लेडर फीवर, ठीक है। स्टेप लेडर फीवर हमको देखने को मिलेगा टाइफाइड फीवर में। और यहाँ पे देखिए पल्स टेम्परेचर डिसएसोसिएशन देखने को मिलेगा। नॉर्मली हमारा क्या होता है कि जब हमको फीवर होता है ना तो फीवर के साथ हमारा पल्स भी इंक्रीज हो जाता है, यानी टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो पल्स भी इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होता है टाइफाइड फीवर में पल्स टेम्परेचर डिसएसोसिएशन देखने को मिलता है, यानी फीवर होगा तो टेम्परेचर तो ज़्यादा होगा, लेकिन जो हमारा पल्स है ना ये डिक्रीज हो जाएगा, यानी हमको ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलेगा। तो इसी को ब्रेडिकार्डिया को हम बोलते हैं फैगेट साइन, ठीक है। ये पल्स टेम्परेचर डिसएसोसिएशन इसको बोलते हैं। तो हमको फैगेट साइन देखने को मिलेगा। और बाद में हम कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो लेटर जीआई अल्सरेशन देखने को मिलेगा। तो इसका कॉम्प्लिकेशन क्या है, जीआई अल्सरेशन एंड हेमोरेज। तो ये टाइफाइड फीवर का कॉम्प्लिकेशन है। देखिए पूरा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरी टाइफाइड फीवर की क्लासिकल फीचर की बात की जा रही है, इसीलिए इस पर हम इतना फोकस कर रहे हैं कि टाइफाइड फीवर कैसे कैसे क्या करता है।
और उसके बाद ट्रीट विद सेफ्ट्रियाक्सोन, तो इसके ट्रीटमेंट की बात की जा रही है, तो ये सेफ्ट्रियाक्सोन या फ्लूरोक्विनोलोन से हम ट्रीट करते हैं। तो हमको मालूम है कि ये थर्ड जनरेशन सिफेलोस्पोरिन है जो कि सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर है एक तरह से, और ये जो है फ्लोरोक्विनोलोन ये डीएनए गायरेज इनहिबिटर है, तो इससे हम इसको ट्रीट करते हैं। और carrier state with gall bladder colonisation, ठीक है, तो कैरियर स्टेट में हम बात करें तो ये गॉल ब्लैडर कॉलोनाइजेशन हमको देखने को मिलता है, क्योंकि ये गॉल ब्लैडर में बहुत अच्छे से ग्रोथ कर लेते हैं, इस वजह से हमको गॉल ब्लैडर में कॉलोनाइजेशन देखने को मिलता है टाइफाइड फीवर का, ठीक है, यानी साल्मोनेला टाइफी का। तो ये हो गया हमारे unique property of the typhoid fever या Salmonella typhi, paratyphi A and B का। और जबकि हम यहाँ पे बात करें देखिए नॉन साल्मोनेला टाइफी की, तो यहाँ पे देखिए पोल्ट्री या eggs, pets and turtlets are common source, तो ये इसके सोर्स हो गए। और उसके बाद फिर ट्रीटमेंट की बात की तो यहाँ पे देखिए supportive antibiotics are not indicated in immunocompetent individuals, तो इम्यूनो कॉम्पिटेंट इंडिविजुअल में हमको एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं पड़ती है, ये खुद ब खुद ये रिजॉल्व हो जाता है, ठीक है, ये यहाँ पे हो गया। और जबकि यहाँ पे देखिए एंटीबायोटिक देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, सिफेलोस्पोरिन और फ्लोरोक्विनोलोन्स हम देते हैं। अच्छा, यहाँ पे देखिए ट्रीटमेंट में सेफ्ट्रियाक्सोन और फ्लोरोक्विनोलोन्स का दिया गया है, हालांकि यहाँ पे हमको एजिथ्रोमाइसिन की भी जरूरत पड़ती है, ठीक है, एजिथ्रोमाइसिन भी हम यहाँ पे देते हैं, ठीक। तो ये चीज़ हो गई। और उसके बाद फिर यहाँ पे हम बात करते हैं Shigella की यूनिक प्रॉपर्टी में, तो देखिए फोर एफ हमको देखने को मिलते हैं। ये मोड ऑफ सेपरेशन की बात की है या मीन्स मोड ऑफ ट्रांसमिशन की, तो देखिए फिंगर्स, फ्लाइज, फूड, फेसिस, ठीक है, फिंगर्स यानी हाथ से हम कोई चीज़ छुएंगे उससे हो जाएगा, फ्लाइज ये भी इसके कैरियर हैं, फूड में प्रेजेंट होते हैं, फीसेस में, तो ये इसके मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात की गई। और in order to decreasing severity, तो सीवियरिटी की बात की गई तो देखिए हम बताते हैं इसके चार स्पीसीज होती हैं, ठीक है, तो Salmonella dysenteriae, Salmonella flexneri, Salmonella boydii और साल्मोनेला सोनी, ठीक है, तो ये चार होते हैं। और यहाँ पे बताया गया in order of decreasing severity, तो सबसे ज़्यादा सीवियर ये होगा, उससे कम सीवियर फ्लेक्सनरी होगा, उससे कम सीवियर साल्मोनेला बॉयडी होगा और उससे कम साल्मोनेला सोनी होगा। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ और हम बताएं कि इंडिया में साल्मोनेला फ्लेक्सनरी ये मोस्ट कॉमन होता है और वर्ल्ड वाइड हम बात करें तो ये साल्मोनेला सोनी मोस्ट कॉमन होता है। और invasion of M cell is key to pathogenicity, तो ये एम सेल का इन्वेजन करते हैं, इसी वजह से ये पैथोजेनिसिटी कॉज कर पाते हैं। और इन्फेक्शियस डोज is low, तो इसमें इन्फेक्शियस डोज की बहुत कम जरूरत पड़ती है। क्यों कम जरूरत पड़ती है? क्योंकि हमको मालूम है कि ये एसिड स्टेबल है, एसिड स्टेबल है, इस वजह से ये जो है बहुत कम उसमें एम सेल में इन्वेड कर लेता है। तो देखिए यहाँ पे बताया गया था, कहाँ गया, यहाँ देखिए कि ये एसिड स्टेबल है, इसी वजह से रेजिस्टेंट टू गैस्ट्रिक एसिड, जब गैस्ट्रिक एसिड से रेजिस्टेंट होता है इस वजह से आसानी से ये पेयर पैचेस तक पहुंच जाता है और एम सेल में एंटर कर जाता है। जबकि ये भी टाइफाइड फीवर जो होता है यानी टाइफाइड बैक्टीरिया, ये भी जो होता है साल्मोनेला टाइफी, ये भी एम सेल पे ही कंट्रोल करता है, एम सेल पे ही जाके इन्वेड करता है, लेकिन ये, ये जो होता है एसिड लेबाइल होता है, इस वजह से एसिडिक पीएच में जल्दी सर्वाइव नहीं कर पाता, इसी वजह से इसमें बहुत ज़्यादा डोज की जरूरत पड़ती है, ठीक है, ten to the power three to ten to the power six ये होगा तभी जो है ये डिजीज़ कॉज कर पाएगा, ठीक है।
ये हो गया और हमारे टॉपिक कंप्लीट हुआ। तो इसमें हम बात कर लिए साल्मोनेला वर्सेस Shigella की कि ये दोनों में क्या चीज़ें कॉमन है। हम यहाँ पे बात कर लिए कि ये चीज़ें कॉमन है और उसके बाद फिर हम बात किए कि Salmonella typhi, paratyphi A and B ये इंडिया पाकिस्तान में मोस्ट कॉमन है और टाइफाइड फीवर कॉज करते हैं। और इसके अलावा जो दूसरी कैटेगरी है ये टाइफाइड फीवर नहीं कॉज करते हैं, उनको यहाँ रखा गया। और Shigella जो है ये बिल्कुल इसका जेनेरा ही अलग है और Shigella के ये फीचर्स हैं। तो ये क्लासिकल फीचर टाइफाइड के हम यहाँ पे बात किए कि टाइफाइड फीवर में हमको जो है रोज़ स्पॉट्स देखने को मिलेगा। तो देखिए रोज़ स्पॉट अपीयरेंस देखने को मिला और स्टेप लेडर फीवर हमको देखने को मिलेगा और यहाँ पे हमको फैगेट साइन देखने को मिलेगा। फैगेट साइन क्या है कि ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलेगा, नहीं पल्स टेम्परेचर डिसोसिएशन देखने को मिलेगा। और बाद में हमको कॉम्प्लिकेशन के सर्कल में अल्सरेशन और हेमोरेज भी देखने को मिलेगा। और उसके बाद फिर यहाँ पे कॉलोनाइजेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे ये जो कॉलोनाइज होता है ये गॉल ब्लैडर में मोस्टली कॉलोनाइज होता है। और क्या बच्चा, तो यहाँ पे देखिए साल्मोनेला, साल्मोनेला, तो यहाँ देखिए साल्मोनेला स्विम, साल्मोनेला स्विम, यानी यहाँ पे फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, जबकि Shigella यहाँ पे साल्मोनेला बल्कि इस तरह का कोई वर्ड नहीं है, साल्मोनेला सिर्फ यहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिए ये फ्लैजिला प्रेजेंट नहीं होगा, यानी ये स्विम नहीं कर पाएगा, तो ये इससे रिलेट कर दिया गया। और यहाँ पे देखिए शॉर्टेंस ड्यूरेशन यानी effect of antibiotic on faecal, यहाँ देखिए Shigella एस एच, तो S H short duration, shortens में भी एस एच पड़ रहा है, Shigella में भी एस एच, तो इससे याद कर रखें कि ये शॉर्ट होगा। और यहाँ पे एक और चीज़ बताया गया था टाइफी, कुछ लोग फा को वा बोलते हैं, वा को फा बोलते हैं, तो इससे याद रखेंगे साल्मोनेला टाइवी, टाइवी, ठीक है, तो टाइवी से ही हो जाएगा हमारा ये वी आई कैप्सूल जो होता है इसका एंडोटॉक्सिन होता है।